मित्रों आप सबने एलन मस्क का नाम तो सुना ही होगा और क्या आप जानते हैं कि एलन मस्क के पास तीन देशों के पासपोर्ट हैं इनका एक टाइम बो था जब इनके पास खाने के लिए पैसे भी नहीं थे लेकिन आज इनके पास सब कुछ है मित्रो एलन मस्क की जिंदगी किसी सुपर हीरो से कम नहीं है इसलिए उन्हें आइरन मैन भी कहा जाता है टेकनोलोजी से उनका प्यार और कुछ नया करने का जुनून उन्हें दुनिया की नामी गिरामी हस्तियों से अलग खड़ा करता है टेसला और स्पेस एक्स के सीईओ एमजोन के फाउंडर जैफ बेजोस को पचाड़ कर दुनिया के सबसे अमीर शक्स बन गए हम बताने जा रहे हैं एलन मस्क की जिंदगी से जुड़े कुछ ऐसी बातें जिससे आपको ये पता चलेगा कि कैसे एलन मस्क फर्स से अर्स की उचाईयों तक पहुचे एलन मस्क कॉलेज के दिनों से हटी थे जो ठान लिया उसे करना है फिर चाहे रास्ते में हजार मुश्कले ही क्यों ना आए बिलूमबर्ग बिलिनियर्स इंडेक्स में दुनिया के सबसे अमीर 500 लोगों की लिष्ट में पहले पाइदान पर पहुचे एलन मस्क इतिहास रच चुके है एलन मस्क की नेटबर्ग 2020 में डेर सो बिलिन डॉलर के पार चली गई थी और टेसला का शेर 743 परसेंट बढ़ चुका है बीते गुरूबार को टेसला के शेर में आई 5 परसेंट की तेजी ने एलन मस्क को दुनिया का सबसे अमीर शक्स बना दिया क्योंकि उनकी कुल नेटबर्ग 188.5 बिलिन डॉलर पहुच गई जो की जैफ वेजोस से 1.5 बिलिन डॉलर चाहता है वेजोस अक्टूबर 2017 से ही दुनिया के सबसे अमीर शक्स बने हुए थे लेकिन आज एलन मस्क दुनिया के सबसे अमीर शक्स बन गए है मित्रों आज की वीडियो में हम आपको इनके बारे में 10 अंसुनी बाते बताने जा रहे हैं बने रहिएगा हमारे साथ वीडियो के अंतितक और अपने चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो नमबर वन एलन मस्क का जन 1971 में प्रिटोरिया दक्षड अफ्रीका में हुआ था 17 साल की उम्र में वो कनाड़ा चले गए उनके पास तीन देशों तक्षड अफ्रीका, कनाड़ा और अमेरिका की नाग रिखता है नमबर टू मित्रो अब तक उन्होंने आठ कंपनियों की शुरुआत की है मित्रो बच्पन से ही एलन मस्क को टेकनोलोजी में काफी रुची थी मस्क ने स्रिप 9 साल की उम्र में ही एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका पढली थी उन्होंने खुदी कंप्यूटर कोडिंग भी सीखी जब वो 12 साल के थे उन्होंने एक वीडियो गेम भी बनाया था जिसका नाम था ब्लाश्टर इस वीडियो गेम को उन्होंने 500 आस्ट्रेलियन डॉलर में बेचा था कहा जाता है कि मस्क जब छोटे थे तो इस्कूल में उन्हें काफी सताया गया एक बार तो उन्हें उनके सातियों ने इतना पीटा की अस्पताल ले जाना पड़ा मस्क ने तब 15 साल की उम्र में मार्चल आर्ट और कुस्ति सीखी थी नमबर 5 में तनों कहा जाता है कि मार्वल का सुपर हीरो आईरन मैन जिसका किरदार टोनी इस्टार्ट ने निभाया था दरासल एलन मस्क की जिंदगी पर अधारित है आईरन मैन 2 में मस्क ने एक कैमियू भी किया है दस सिंपसंट, बिग बैंक थोरी और साउथ पार्क जैसी स्रीज में एलन मस्क ने थोरी एक्टिंग भी की है नमबर 6 मस्क ने यूनिबरसिटी और पैंसलवेनिया से ग्रियोजिशन किया है इसके बाद वो एनरजी फिजिक्स में पीएचडी करने के लिए वो स्टेंट फोर्ड यूनिबरसिटी भी गए अलाकि दो दिन बाद ही उन्हें जिप टू कॉर्पोरेशन लाँच करने के लिए यूनिबरसिटी छोड़नी पड़ी नमबर 7 मित्रो रॉकेट बनाने वाली कमपनी इस्पेस एक्स में मस्क मेजेरेटी रखते हैं और सीई ओ भी हैं लेकिन कोई सैलरी नहीं लेते नमबर 8 टेसला के नतीजे खराब आने के बाद एलन मस्क ने एक बार उसे बेचनी की भी सोची थी नमबर 9 मित्रो अपने कॉलेज के दिनों में एलन मस्क को सिर्फ एक डॉलर पेते दिन में अपना गुजारा करना पड़ता था वो दिन उनके काफी मुश्किल थे नमबर 10 मित्रो एलन मस्क की दो बाइफ हैं और उनके छे बच्चे हैं साल 2020 में उन्होंने अपनी कैनेडियन गल्फरेंट के साथ शादी की जिससे उनका एक बेटा हुआ मित्रो ये थी एलन मस्क से जुड़ी हुई कुछ रोचक बातें आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना मद भुलिएगा मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ जय हिंद पंदे मात्रम